श्री शिवाय नमस्तु भ्यम मुंग जनते हैं मुंग की दालोती न जो हरा मुंग आखा मुंग हरा की कटोरी भरो उस पर गुड़ की एक खोड़ी गुड़ की बटी उस पर रखो पांच बेलपत रख लो और जिस व्यक्ति को बहुत भारी बिमारी है कैंसर जैसा रोग भी है किड़नी लीवर जो भी उसक और अश्टमी थी रादाश्टमी भी है दुर्वाश्टमी भी है दुर्वाश्टमी जिस दिन भगवान ने गनेश जी ने एक राक्षस का संगार करा और कश्च प्रिशीनम को दुर्वा दी थी वो अश्टमी है पहली बार दुर्वा चड़ी थी गनेशी को उसका बिमारी हो एकिस बार शरीर पर से उतार कर महराजी सीधे हाथ में रखकर नाम गोत रख खुद का बोल कर और भगवान से गणे जी से बिंती करकर अश्टमीती थे के दिन बुद्भार के दिन जो भी आ रही है बहुत समय के बाद पड़ रही है उस दिन उस कटोरी नहीं लेन पुरानी कटोरी नहीं लेना कोई कटोरी घर में नहीं हो नहीं कटोरी और उसको गणे जी के मंदिर में पहुचा दी जी गणे जी के मंदिर में पहुचाएं गणे जी के मंदिर में पंडी जी भी बैठे रहे हाथ में मत देना उस कटोरी को भले दरवादे पर चोखट पर गनेश जी के राइट हेंड की हो आपका उल्टा हाथ होगा गनेश जी का सीधा हाथ होगा तो गनेश जी का जो राइट हेंड हो दर्शन करते समय सीधा हाथ इदर आएगा उस हाथ के वहीं पर अर्थात जमीन पर ही रख देना पर रखना भूमी पर महाराज कैसी भी बिमारी होगी अगर चलने में भी तकलीप हो रही होगी तो अश्टमी को करकर देखना ग्यारस या फारस तक आपको अंतर मालूम पड़ जाएगा यह अश्टमी कुछ साधरण नहीं आ रही गुद्वार को 21-21 दुर्वा के 108 बंडल बना लो अगर एक्सदाम में बैठ रहे हो सरकारी परिच्छा में बैठ रहे हो पास नहीं हो रहे है नोकरी नहीं लग रही बहुँ जगा इंटर्वी दे दिया 21-21 दुर्वा के 108 बंडल बनाओ उसकी माला बनाओ और देवी के मंदिर में माता जगदंबा के मंदिर में अर्थात जहां संकर पारवती पून परिवार विराजमान हो ऐसे देवी के मंदिर में गणेजी के गले में वो माला अरपन करिया है अपना नाम बोलकर और जिस एक पुष्प लेकर अपने कमरे में जहां पढ़ते हो काच की फ्लेट में उस फूल को रख दीजिए और दूसरे दिने एक्जाम के लिए चले जाईए आपको उसका फल अवश्य में लेगा अवश्य में आप उसमें उत्रिन होंगे फल प्राप को दुरुबार सुक का सुख लेश 24 गंटे बना हुआ है घर में ना कोई बात ना कोई प्रसंग उसके बाद भी सबका मूँ भूला हुआ है उसके बाद भी सबका चेहरा उतरा हुआ है जिस घर में सुख और शांती ये दोनों चीजे नहीं है वो निवेदन है लाल वस्तर में लाल फूल रखकर उसमें थोड़ा धना, धना जानते हूँ, खड़ा धना आता है, धना पाउडर नहीं थी, धना, हरा धना, और पाँच गोल सुपाडी, जो गोल सुपाडी होती ही, पूजन वाली सुपाडी, पाँच पूजन वाली सुपाडी, पाँच बेल पत्र, इस लाल वस्त्र में रख कर उकुचावल से पूजन करकर उस पर तीन बार पानी को फेर कर भगवान श्री गणेजी महाराज के मंदिर में बिना बोले जो रखकर आ जाता है उसके घर में कभी क्लेश नहीं होता सुख और शान्ती ये दोनों प्रविश कर जा जिनको शुगर की विमारी हो बीपी हो उन पानी का जो जलाशे होता है खुँआ होता है बावडी होती तलाब होता नोडी होती वह होती लगती है सफेद पांच सफेद दुरवा तोटे हुए दाथ की और समर्पित कर दें बुदवार के दिन अश्ठमीती थी दुरवाश्चमी track के दिन दौ पहार में ठीक बारा वर वही दुर्वा पांच मिनिट बार उठा लें और उस दुर्वा को एक एक दिन में सुबह खाली पेट, एक एक दुर्वा को खाला, महारत, आपका शुबत, शुगर और बीपी लेवल में मिलेगा, आपके पास में जाच की मसीनों को वश करिएगा, पती और पतनी में दरार पड़ गई हो, जिस पती पतनी की बात समाप तो होकर अदालत में केस पहुच चुका हो, तलाप की बात आ गई हो, और दोनों को दिल से अगर जुड़ना है कि मुझे इनकी साथ रहना है, या उसको इसके साथ रहना है, और अदालत तक बात पहुच गई है, वो अदालत को वी जाने दो केवल आप बुद्वार की अश्थमी के दिन जो आने वाली है बुद्वार के दिन महाराज भगवान संकर का शिवलिंग बेलपत्री के पेड़ के नीचे बनाना साथ में गोवर के बिनायक बनाना गोवर का गणेश और गणेश बनाकर एक छोटी सी पिंडी जै पूजन आप करना बड़े प्रेम से चंदन चंदन आधिक अच्छत पुष्प समर्पित कच्छा दू तीनों पर चड़ाना तही तीनों पर चड़ाना शेह तीनों पर चड़ाना घी तीनों पर चड़ाना शकर तीनों पर चड़ाना पूजन करकर कि कितना बड़ा लाल वस छापे बना कर कि हम पती पत्मी में कभी जगणा ना हो प्रेम बड़े क्लेश ना हो आनंद बड़े चापे लगा कर उस वस्त्र से उन मूर्तियों को धाग देना पूजन करकर भी कर दिया लगा कर धाग दीजिए एक सवाट चावल के दाने लेकर एक एक चावल का दाना पने कामना करकर उस बस्तर पर डाल दीजिए बस्तर का चावल अपने उपर बाद में छुड़क लीजिए मूर्तियों का पूजन करकर फिर झाल झाल